जय हिंद, जय शिक्षक। साथियों, मेरे इस चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। readingcampaign के अंतर्गत ये सप्ताह जो 4 अप्रैल से 9 अप्रैल तक चला है, उसका रजिस्टर मैंने तैयार कर लिया है, वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस बार गतिविधियों के अंतर्गत उन्होंने एक स्पेशल बात भी कही है कि बच्चे जो भी गतिविधि कर रहे हैं, उनका संकलन भी करना है। तो संकलन किस प्रकार करना है, वो भी आप इस वीडियो में देख पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। इससे पहले यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें। readingcampaign 4 अप्रैल से 9 अप्रैल तक चलने वाले सप्ताह में दिनांक 4 अप्रैल यानी कि दिन सोमवार को सभी कक्षाओं के लिए जो काम सबसे पहले करना है कि जो अभी तक हमें गतिविधियां प्राप्त हुई हैं उन्हें दोहराना है। इसके बाद बाल वाटिका में सुनो कहानी चलता पहाड़, कक्षा 1-2 में पढ़ो कहानी पेड़ पंछी का खेल, कक्षा 3 4 5 में इफ़्फ़त की साइकिल और कक्षा 6 7 8 के लिए चिपको चिपको वृक्ष लगाओ। अभिभावक कैलेंडर में अभिभावक जो बच्चों के साथ साझा करेंगे, एक दिन माँ और पापा बाजार की ओर जा रहे थे, खास त्यौहार आने वाला था, बच्चों से चर्चा करें कि आगे की कहानी में क्या हुआ होगा और इस कहानी को पूरा करें। इसके बाद आपको ये जो बच्चे गतिविधियाँ करेंगे उनकी जो फ़ोटो होंगी, वीडियोज़ होंगी, उनका भी संकलन रखना है। इसलिए प्रतिदिन का संकलन किस प्रकार रखें वो मैंने थोड़ा सा फॉर्मेट बना दिया है कि दिनांक, छात्र का नाम, किस कक्षा का है, गतिविधि कौन सी की है उसने और सामग्री क्या प्रेषित की है। पूरे स्कूल में यदि आप सिंगल टीचर हैं तो पूरी पांचों कक्षाओं का रिकॉर्ड आपको रखना होगा और यदि कक्षावार आपके यहाँ क्लासेस बटी हुई हैं तो आप अपनी कक्षा का ही रिकॉर्ड रखें। ज़रूरी नहीं है कि सभी कक्षाओं का रखें आप। यदि आप कक्षा 5 के क्लास टीचर हैं तो कक्षा 5 का ही रखें। यहाँ पर आपको बस ये मेंशन करना है कि छात्र का नाम क्या है, उसकी कक्षा और उसने किस गतिविधि के लिए कौन सी सामग्री प्रेषित की है। जैसे अंश है कक्षा 5 का, इफ़्फ़त की साइकिल उसने पढ़ी है और उसका फ़ोटो उसके पेरेंट्स ने खींचकर भेजा है, पढ़ते हुए का फ़ोटो यहाँ पर आप मेंशन कर देंगे। इसी तरह 4 को ही हमारे माननीय सीएम द्वारा स्कूल चलो अभियान का शुभारंभ किया था, तो स्मार्ट टीवी पर, यूट्यूब पर, मोबाइल पर और दूरदर्शन भी पर इसका प्रसारण हुआ था। तो वो बच्चों को दिखाना था तो वो भी आप यहाँ मेंशन कर देंगे। 5 अप्रैल दिन मंगलवार को सभी कक्षाओं के लिए है कि कठपुतली बनाकर कहानी सुनाना। कठपुतली एक लोकप्रिय विधा है जिसके द्वारा कहानी सुनने पर बच्चों को बहुत अच्छा लगता है। विशेष गतिविधि के अंतर्गत हम लोगों को करना है।
बाल वाटिका में है अम्मा जी की गजब मशीनें, कक्षा एक दो के लिए धूप और छाँव, कक्षा तीन चार पाँच के लिए सोते क्यों नहीं नन्हे शेर, और कक्षा छः सात आठ के लिए है अब्दुल और बाघ। पेरेंट्स के लिए है कि साथ में मिलकर चर्चा करें कि बिजली किन किन कामों में उपयोग की जाती है। ऐसे सामानों की लिस्ट या चित्र बनाएँ जो बिजली से चलते हैं। पाँच को जिन बच्चों ने आपके पास सामग्री प्रेषित की है, किस किस गतिविधि की की है, वो आप मेंशन कर लें इसी फॉर्मेट में। हो सकता है कि कोई बच्चा पुराने हफ़्ते का काम भेजे, जैसे कि आप देख सकते हैं पाँच तारीख में हर्ष ने, जो कि कक्षा तीन का छात्र है, घूम घूम घड़ियाल का अनोखा सफ़र, ये पिछले हफ़्ते का काम था, पिछले हफ़्ते की गतिविधि थी, उसने इस हफ़्ते इसका वीडियो भेजा है, तो यहाँ पर आप मेंशन कर दीजिए। छः अप्रैल को बुधवार को सभी कक्षाओं के लिए बच्चों द्वारा जो गतिविधि की गई है उनका संकलन करना है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, वही मैं आपको बताती चल रही हूँ। बाल वाटिका में आपके कितने नाम हैं? कक्षा एक दो के लिए स्कूल का पहला दिन, कक्षा तीन चार पाँच के लिए चुनू एंड मुनूज स्कूल, कक्षा छः सात आठ के लिए the fish princess and piranha. Parents के लिए है इंडिया गेट का चित्र दिखाना है उनको और बात करें कि ये किस शहर में है और इसे देखने लोग क्यों आते हैं। स्कूल में इस समय स्कूल चलो अभियान भी चल रहा है, तो जिस तिथि में आपके यहाँ स्कूल चलो अभियान के अंतर्गत रैली निकाली जा रही है वो भी आप इसमें लिखें कि गांव में रैली निकाली गई। और बच्चों द्वारा जो चित्र हम लोग बनवाते हैं, अक्सर बनवाते हैं, तो उनका अवलोकन एक साथ करें, यानी कि एक तरीके से आप प्रदर्शनी टाइप की लगा सकते हैं अपनी कक्षा के बच्चों द्वारा बनाए गए चित्रों की। छः अप्रैल को जिन जिन बच्चों ने गतिविधि की उसको मैंने यहाँ मेंशन कर दिया है, जैसे मानवी कक्षा चार, प्रिंसी पाँच, सुहाना कक्षा तीन की इन्होंने गतिविधि की और वीडियो और फोटो भेजा है, तो यहाँ मेंशन कर दिया है। इसके बाद सात अप्रैल दिन गुरुवार को सभी कक्षाओं के लिए जो गतिविधि है वो है सामुदायिक सम्मेलन आयोजित करना, जिसमें छात्र कविता प्रस्तुत करेंगे। बाल वाटिका में एक मिनट में शब्द बोलो, कक्षा एक दो के लिए पढ़ो कहानी खेल खेल में, कक्षा तीन चार पाँच के लिए पढ़ो कहानी लुलू, और कक्षा छः सात आठ के लिए पढ़ो कहानी बाल्टी के अंदर समंदर। अभिभावक कैलेंडर में बच्चों के साथ मिलकर ऐसी सब्जियों की सूची बनाएँ जो ज़मीन के नीचे पैदा होती हैं और उनके चित्र भी बनवाएँ, जैसे कि अदरक है, आलू है, गाजर है, प्याज है, मूली है, ये सभी ज़मीन के नीचे होती हैं, तो बच्चों को उनके बारे में बताएँ और उनके चित्र बनवाएँ। सात अप्रैल को जिन बच्चों ने गतिविधि भेजी वो मैंने यहाँ नोट की हैं। यहाँ पर आप ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, कुछ बच्चे पिछली गतिविधि भी भेज देते हैं, जैसे शालिनी है कक्षा चार की, चुनू एंड मुनोज स्कूल छः चार की गतिविधि में था, यानी कि छः अप्रैल की गतिविधि में था, लेकिन उसने सात तारीख को फ़ोटो भेजा है, तो आप यहाँ मेंशन कर दीजिए कि हाँ यस्टरडे की कहानी को उसने आज भेजा है। इसके बाद आठ अप्रैल को जो सभी कक्षाओं के लिए है, उसमें है सामुदायिक सम्मेलन आयोजन के अंतर्गत छात्र कहानियों का प्रस्तुतिकरण करेंगे और खेल गतिविधि भी करेंगे, जिसमें है शब्द बनाओ। शब्द यानी कि आप कोई भी अक्षर दे दें, जैसे आपने माँ अक्षर दिया तो किसी बच्चे ने बनाया मन, अब अगला बच्चा बनाएगा ना अक्षर से नल, फिर ला अक्षर से लड्डू, इस तरह शब्द बनते जाएँगे। जैसे कि अंताक्षरी होती है, वैसे ही आप खेल गतिविधि में इन शब्दों को बनवा सकते हैं। बाल वाटिका में ऑडियो गेम है, क्या एक जैसे क्या अलग। कक्षा एक दो के लिए है पढ़ो कहानी बढ़ई बंदर बद्री। कक्षा तीन चार पाँच के लिए है कहानियों का शहर। कक्षा छः सात आठ के लिए है Tina and the stars. School चलो अभियान में भी गांव में रैली यदि आप निकाल रहे हैं तो आप यहाँ नोट कर सकते हैं।
अभिभावक बच्चों से बातचीत करें कि उन्हें सभी ऋतुओं में से कौन सी ऋतु सबसे ज़्यादा पसंद है और वो क्यों पसंद है और उस ऋतु में वो क्या करना पसंद करते हैं।
आठ अप्रैल को शालिनी और छवि कक्षा चार की छात्राएं हैं ये, इन्होंने कहानी का प्रस्तुतिकरण किया और कहानी का नाम था खरगोश व कछुआ। इसके बाद प्राची मजीद, इन्होंने फ़ोटो भेजे थे बड़ई बंदर बद्री पढ़ते हुए। राखी सुहाना महक शिवम, इन्होंने खेल गतिविधि की थी जो कि थी शब्द बनाना, कक्षा तीन के छात्र हैं ये, उसका भी फ़ोटो है। नौ अप्रैल दिन शनिवार को सभी कक्षाओं के लिए है कि खेल गतिविधि जस्ट अ मिनट और मौखिक कहानी बनाना और सुनाना। बाल वाटिका में बहुत बड़ी बहुत छोटी, कक्षा एक दो के लिए किस्सा जूते का, कक्षा तीन चार पाँच के लिए सतरंगा सांभर, कक्षा छः सात आठ के लिए मरुभूमि में माल ढोक। पेरेंट्स के लिए है कि वो बच्चों से बातचीत करें कि पास के बाज़ार में क्या क्या मिलता है, उनकी एक लिस्ट बनाने में बच्चों की मदद करें और समय मिलने पर बच्चों को अपने साथ बाज़ार ले जाएं। नौ अप्रैल को रानी ने, जो कि कक्षा पाँच की छात्रा है, सतरंगा सांभर पढ़ते हुए फ़ोटो भेजा था और उसने मौखिक कहानी बंदर व मगरमच्छ जो एक कहानी है उसका प्रस्तुतिकरण भी किया था। नव्या सतरंगा सांभर और कहानियों का शहर, ये कक्षा चार की छात्रा फ़ोटो भेजा। अभय किस्सा जूते का, कक्षा दो का छात्र, इसका भी फ़ोटो प्राप्त हुआ था। तो इस तरह आप बच्चों द्वारा की गई गतिविधियों का संकलन करते जाएं और जो भी आप कर रहे हैं उसको नोट डाउन करते जाएं। रजिस्टर में केवल एक फॉर्मेट की आवश्यकता होती है, उस फॉर्मेट के अंतर्गत आप सब लिखते जाएं और डेली का डेली कर लेंगे तो रजिस्टर बनाना कोई बड़ी बात नहीं है, ना ही कोई कठिन काम है। फिर मिलती हूँ आपसे, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।